के इस शानदार और जबरदस्त सेशन में। दोस्तों आज हम लोग जियोग्राफी शब्द को समझेंगे, जियोग्राफी कैसे हम लोगों के अंडरस्टैंडिंग में आती है, हम लोग कैसे जियोग्राफी को डिफाइन करते हैं, ये सब कुछ समझेंगे और साथ ही साथ हिंदी और अंग्रेजी में इस सेशन को रखेंगे। पर उससे पहले आप सभी लोगों से विनम्र निवेदन ये है कि कृपया अभी शांत रहें, लास्ट में आप सभी के डाउट्स को हम आज लेंगे।
तो आज हम लोग समझेंगे जियोग्राफी
दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज ये जानना कि जो जियोग्राफी है, ये जियोग्राफी शब्द आया कहां से, और वैसे तो जियोग्राफी शब्द ग्रीक भाषा से लिया गया है, तो ग्रीक भाषा किस तरह से जियोग्राफी को डिफाइन करते हैं, इसका मतलब क्या होता है, कौन कौन से शब्द होते हैं जो जियोग्राफी बनाते हैं। जियोग्राफी का हिंदी मतलब तो होता है भूगोल, और ऐसे आपके सामने अगर कोई भूगोल लिख दे तो इसमें दो शब्द आते हैं, एक तो आता है भू और दूसरा आता है गोल। वैसे गोल अगर माना जाए तो ये आकृति है, किसी भी चीज का अगर शेप हम लोग चारों तरफ से राउंड देखें तो उसे गोल कहेंगे। और दूसरी बात, भू का मतलब होगा पृथ्वी, पृथ्वी का मतलब हो गया हमारी मदर अर्थ, यानी कि हमारी धरती मां। और पृथ्वी का शेप, ये जो कुछ भी इससे संबंधित कहानी हम पढ़ते हैं वो सब कुछ भूगोल में आता है। तो दोस्तों एक तरफ तो हिंदी में भूगोल का मतलब ये हुआ, परंतु अंग्रेजी में भूगोल का मतलब थोड़ा अलग है। और अंग्रेजी में जो भूगोल का मतलब है वो भूगोल का मतलब आप जरा ध्यान से सुनिए क्या होता है। शब्द है हमारे पास जियोग्राफी, और ये जो जियोग्राफी शब्द है इस शब्द के दो अलग अलग शब्दों से मिलकर के बनने की पूरी संभावना बनी है, तब जाकर के जियोग्राफी आया है। जियोग्राफी शब्द कौन सी भाषा का है? तो याद रखिएगा ये यूनानी भाषा का शब्द है, और यूनानी भाषा को इंग्लिश में कहा जाता है ग्रीक लैंग्वेज। तो जियोग्राफी शब्द लिया गया है ग्रीक भाषा से या यूनानी भाषा से। तो ग्रीक लैंग्वेज कहां बोली जाती थी? ग्रीक लैंग्वेज या यूनानी भाषा बोली जाती थी यूनान में। और यूनान किसे कहा जाता था? तो दोस्तों याद रखिएगा कि ग्रीक या ग्रीस जो पहले एक राज्य हुआ करता था, यूनान जो पहले एक बहुत सारे राज्यों का समूह हुआ करता था, वो यूरोप में था। तो कुल मिलाकर के यूरोप के देशों को मिले जुले यूनान कहा जाता था प्राचीन समय में। लेकिन यूरोप के देशों को अगर मिले जुले यूनान कहा जाता था प्राचीन समय में, तो वहां की बोले जाने वाली भाषा में जियोग्राफी कहां से आई? तो देखो दोस्तों, जियो का मतलब होता है पृथ्वी, दी अर्थ, और ये जो यहां पर एक और शब्द है वो है ग्राफिया, और बहुत सारे लोग ये मानते हैं कि ये शब्द ग्राफोस भी है, सिंगुलर और प्लूरल से संबंधित। बहरहाल जो अर्थ है जियो, उसका मतलब होता है पृथ्वी, और जो ग्राफिया है, ग्राफोस, इसका मतलब होता है किसी चीज को लिखना, किसी चीज के बारे में प्रॉपरली कंपाइल करना, डेटा लिखना। और देखो चूंकि ग्राफिया अगर लिखना है और जियो का मतलब पृथ्वी है, तो इसका मतलब यह हो गया कि टोटल या कुल मतलब जो यहां पर निकल करके आ रहा है वो है पृथ्वी के बारे में लिखना। तो इस तरह से जियो का मतलब हो रहा है अर्थ और लिखना ये हो रहा है ग्राफिया। तो to write about the earth is known as geography. तो ऐसा ही कुछ समझ लें कि पृथ्वी पे कुछ भी आप लिखें, पृथ्वी के बारे में जो भी आप बताएं, उसी को जियोग्राफी कहेंगे। और यहीं से हमारे शब्द की शुरुआत होती है दोस्तों। ये ये जो जियोग्राफी शब्द है इसको सबसे पहले किसने दिया था? तो याद रखिएगा एक बहुत बड़े ग्रीक फिलोसफर हुआ करते थे, उन्होंने ये जियोग्राफी शब्द दिया था और उनको जियोग्राफी का पिता भी माना जाता है। जियोग्राफी शब्द को देने वाले व्यक्ति का नाम हुआ करता था इराटोस्थनीज, है ना। और ये जो इराटोस्थनीज हैं, इराटोस्थनीज ने इस शब्द को दिया, इन्हें ही कहा जाता है जियोग्राफी का जनक। तो इराटोस्थनीज ये नाम जरूर याद रखिएगा दोस्तों। अब देखिए आपसे प्रश्न परीक्षा में क्या पूछा जाएगा। यहां पर मैंने चार पांच प्रश्न आपको बताए। सबसे पहला, भूगोल का क्या अर्थ है? तो मतलब पृथ्वी की आकृति जो लगभग गोलाकार ही है परंतु पूर्ण रूप से गोलाकार नहीं है, उसके बारे में। दूसरा, जियोग्राफी कौन सी भाषा से लिया गया शब्द है? तो यूनानी भाषा से लिया गया है। यूनान कहां था? यूरोप को पुराने समय पर यूनान का हिस्सा माना जाता था। जियोग्राफी में जियो का मतलब क्या होता है? तो भैया पृथ्वी। ग्राफिया का मतलब क्या होता है या ग्राफोस का मतलब क्या होता है? तो लिखना, यानी पृथ्वी के बारे में लिखने को हम जियोग्राफी कहते हैं। कुल मिलाकर के हमारा मुद्दा यही है। अब एक तो ये बात हो गई जो हम लोग समझने वाले थे कि जियोग्राफी में इराटोस्थनीज कौन है, तो याद रखिएगा फादर ऑफ जियोग्राफी है, यानी कि भूगोल के जनक किसे माना जाता है? तो फादर ऑफ जियोग्राफी या भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा भूगोल का जनक, फादर ऑफ जियोग्राफी, ये कहा जाता है इराटोस्थनीज को। इसे कहते हैं एराटोस्थनीज, इराटोस्थनीज। एक तो ये हुई बात। अच्छा चलो, फादर ऑफ जियोग्राफी इराटोस्थनीज हैं, लेकिन हम आज जो आपको बताने वाले हैं वो आज आप याद रखिए कि हम पृथ्वी के आकार के बारे में, शेप के बारे में आपको ये बताएंगे। अभी हमने कहा कि भूगोल है, लेकिन वास्तव में भूगोल तो है नहीं।
जो हमारी पृथ्वी है, ये पृथ्वी पूरी तरह से गोल नहीं है। जब पृथ्वी हमारी निर्मित हुई थी सूर्य से टूट के, तब ये धधकता हुआ गोला थी। अब सूर्य में तो वैसे भी लावा है, सूर्य में पूरा मैग्मा पिघला हुआ है। अब मैग्मा अलग हुआ अगर सूर्य से टूटकर, तो मैग्मा उस समय पर तो पिघली हुई अवस्था में था और उसी समय कहते हैं कि किसी से टकरा गई। अब देखो, जब पानी की बूंद जो द्रव अवस्था में होती है, जो लिक्विड स्टेट में होती है, वो जब किसी से टकराती है ना तो एक तरफ से नहीं पिचकती, वो दोनों तरफ से पिचक जाती है। यही कुछ हुआ पृथ्वी के केस में भी। पृथ्वी के केस में भी पृथ्वी जब एक दूसरे ग्रह से जाकर टकराई तो ना सिर्फ कि जिधर से टकराई थी उधर से, बल्कि दूसरी तरफ से भी चपटी हो गई। तो हमारी जो पृथ्वी है ना, वो पृथ्वी थोड़ी सी चपटी हो गई है। और वो चपटी क्यों हुई है, उसके पीछे वजह बहुत सिंपल है। और वो सिंपल वजह यह है कि पृथ्वी एक से टकरा गई थी। अब आज से चार सौ साठ करोड़ साल पहले पृथ्वी अस्तित्व में आई है। तो दोस्तों याद रखिएगा कि पृथ्वी कितनी पुरानी है। तो पहला पॉइंट ये रहा और दूसरा पॉइंट, पृथ्वी चार सौ साठ करोड़ वर्ष पुरानी है, है ना। Earth is four sixty crore years old. और चूंकि पृथ्वी चार सौ साठ करोड़ साल पुरानी है, तो आज से चार सौ साठ करोड़ साल पहले वो किससे टकराई थी ये पता नहीं हमको। पर हाँ, जो लोग हमारे जियोग्राफी को बढ़िया से जानने वाले लोग हैं, वही लोग कहते हैं कि पृथ्वी टकराई होगी इसीलिए तो चपटी हुई होगी, वरना अगर कोई द्रव कभी भी हवा में छोड़ा जाता है तो वो हमेशा पृष्ठीय तनाव की वजह से, सरफेस टेंशन की वजह से कोई भी लिक्विड हवा में छोड़ दिया जाए तो वो गोल ही हो जाएगा, क्योंकि वो अपने आप को सबसे कम से कम क्षेत्र में समेटने की कोशिश तो करेगा। वैसा ही कुछ यहाँ पे भी हुआ, लेकिन पृथ्वी गई टकरा, और पृथ्वी चूंकि टकरा गई तो टकराने की वजह से पृथ्वी दोनों तरफ से फ्लैट हो गई। अब पृथ्वी वैसी है ही नहीं जैसी इसको होनी चाहिए थी, गोलम गोल। तो अगर गोलम गोल नहीं है तो फिर कैसी है, तो आइए उसी को बताते हैं कि ऐसी है। तो आज आपका पहला टॉपिक तो ये हो गया कि पृथ्वी का आकार कैसा है। आपसे यही प्रश्न पूछा जाएगा, शेप ऑफ अर्थ, इसे कहेंगे पृथ्वी का आकार या पृथ्वी की आकृति कैसी है। तो देखिए दोस्तों, हमारी जो पृथ्वी है <clears throat> उसके बारे में याद रखना एक पॉइंट, अगर हमारी पृथ्वी पूरी तरह से गोल होती तो पूरी तरह से गोल होने में इस तरह होती, लेकिन हमारी पृथ्वी पूरी तरह से गोल ना होकर के अपने ध्रुवों पर ऐसे चपटी हुई सी है। अब जो हमारी पृथ्वी ऐसे चपटी हुई सी है, काश इसकी फोटो होती हमारे पास तो हम आपको जरूर दिखाते, परंतु कोई बात नहीं, आपको ये समझ में आ जाएगा। अब देखिए <clears throat> पृथ्वी अगर पूरी तरह से गोल होती तो पृथ्वी डायग्राम नंबर वन की तरह होती, लेकिन पृथ्वी पूरी तरह से गोल नहीं है तो डायग्राम नंबर टू की तरह है। अब ये देखिए गोल होने में इतनी दूरी कम है, यहां पर भी देखिए गोल होने में इतनी दूरी तो कम है। अच्छा, ये जो दूरी कम है ना, इसी दूरी को कहते हैं ऑबलेट। इसे अंग्रेजी और हिंदी दोनों में ऑबलेट कहा जाता है। अब देखो बाबू, ऑबलेट। अब पृथ्वी जो है, पृथ्वी अगर पूरी गोल होती तो ये नंबर वन वाले डायग्राम जैसी होती। पृथ्वी अगर पूरी गोल नहीं है तो कैसी है, नंबर टू वाले डायग्राम के जैसे। और कितना कम है तो याद रखिए ऑबलेट कम है, नहीं तो पूरा पूरा गोला हो जाती। पहला वाला पूरा गोला है तो हम इसको स्फीयर कह रहे हैं, गोला कह रहे हैं, लेकिन ये वाला पूरा गोला नहीं है, ये तो ध्रुवों पे चपटा हुआ है। अब चपटा है तो हम इसको ऑबलेट कह रहे हैं। जो डिस्टेंस कम है पूरे गोले से अभी वाले में जो डिस्टेंस कम है ना, वो दोनों को मिला करके हम कहते हैं ऑबलेट। अब देखो मजेदार फैक्ट, अगर मान लो कोई गोला है वो अपनी धुरी पर ऐसे घूम रहा है, ऐसे जैसे पृथ्वी हमारी घूम रही है ना अपनी धुरी पर, तो पृथ्वी अपनी धुरी पर घूम रही है। स्फीयर को जब भी रोटेट होता हुआ देखेंगे वो स्फेरॉइड कहलाएगा। स्फीयर का मतलब होता है गोला, और स्फीयर अगर घूम रहा है तब घूम रहा है मतलब अपनी ही धुरी पर, अपनी धुरी पर घूम रहा है, तो अपनी धुरी पर घूम रहा है तो उसको कहते हैं, याद रखिएगा दोस्तों, स्फेरॉइड। उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं स्फेरॉइड। हिंदी में इसे कहते हैं दोस्तों घूमता हुआ गोला। लेकिन ये कॉन्सेप्ट ही इंग्लिश में है, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट अंग्रेजी की ग्रीक भाषा से लिया गया है। अंग्रेजी भाषा में बहुत सारे भाषा के शब्द हैं जो ग्रीक भाषा से लिए गए हैं। जैसे हिंदी में बहुत सारे शब्द संस्कृत से लिए गए हैं ना, वैसे ही इंग्लिश में बहुत सारे शब्द यूरोप की प्राचीन भाषा ग्रीक भाषा से लिए गए हैं। अब आप सोचो, अगर एक गोला जो कि अपनी धुरी पर घूम रहा है उसको स्फेरॉइड कहेंगे, तो पृथ्वी वैसे तो स्फेरॉइड होती, परंतु ऑबलेट कम है पृथ्वी, और चूंकि ऑबलेट कम है और घूमता हुआ स्फेरॉइड है, इसलिए पृथ्वी के आकार को कह दिया गया ऑबलेट स्फेरॉइड। तो देखो दोस्तों, पृथ्वी का जो आकार है ना, उसे हम लोग ऑबलेट स्फेरॉइड कहते हैं। यानी कि हमारी जो पृथ्वी है, पृथ्वी एक तरह का ऑबलेट स्फीयर है, ऑबलेट घूमता हुआ गोला है। अब हमारे लिए पृथ्वी के पास एक शब्द है, ये देखिए, पृथ्वी को क्या कहते हैं? जियो। और अगर इसको जियो कहते हैं तो ध्यान से सुनिए, ऑबलेट स्फीयर की जगह जियो रख दीजिए, और अगर जियो रख देंगे तो लास्ट में आईडी लगा दीजिए, तो ये हो जाएगा जियोइड। अब अगर आपसे कोई पूछे कि पृथ्वी का आकार या पृथ्वी की आकृति कैसी है, अर्थ का शेप कैसा है, तो अर्थ का शेप हमेशा जियोइड ही बताइएगा।
ऑबलेट स्फेरॉइड कह दीजिए या जियोइड कह दीजिए, इन दोनों में से कोई भी आकार का नाम ले सकते हैं। जियोइड पूछा गया है परीक्षा में। अब ये ना बोलिएगा कि संतराकार है, अंडाकार है, है ना, आधा गोला है, चपटा गोला है, ये सब कहने की जरूरत नहीं है। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि पृथ्वी की आकृति कैसी है, तो दोस्तों पृथ्वी की आकृति पृथ्वी की आकृति जियोइड है। क्या है भैया? पृथ्वी की आकृति जियोइड है। स्फीयर है, घूम रहा है तो स्फेरॉइड है, ऑबलेट कम है तो ऑबलेट स्फेरॉइड है, और नहीं तो ऑबलेट स्फीयर की जगह जियो तो हम रख ही सकते हैं। जियो का मतलब हमारी पृथ्वी है तो जियोइड है। लीजिए अब बताओ, समझ में आया? बताओ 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 जल्दी से, यहां तक समझ में आ रहा है ना कि घूमता हुआ गोला स्फेरॉइड है और ऑबलेट कम है तो ऑबलेट स्फेरॉइड है। बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। आपके प्रश्न और पीडीएफ लास्ट के पंद्रह मिनट में, ठीक है। चलो अब अगर यहां तक समझ में आ गया बाबू, तो देखिए कितने प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। ध्यान दीजिए। सबसे पहला प्रश्न, जियोग्राफी का जनक किसे कहा जाता है? फादर इराटोस्थनीज को। दूसरा प्रश्न, पृथ्वी कितने वर्ष पुरानी है? चार सौ साठ करोड़। तीसरा प्रश्न, जियोग्राफी शब्द किसने दिया? इराटोस्थनीज ने। चौथा प्रश्न, जियोग्राफी कौन सी भाषा का है? तो यूनानी भाषा का। पांचवा प्रश्न, जियो का अर्थ क्या है? पृथ्वी। छठा प्रश्न, ग्राफिया का अर्थ क्या है? लिखना, पृथ्वी के बारे में लिखना जियोग्राफी है। सातवां प्रश्न, पृथ्वी की आकृति क्या है? तो आपको जियोइड बताना है, ठीक है। तो देखो दोस्तों, हम हिंदी में जिसे भूगोल कहते हैं वो भूगोल जियोग्राफी का हिंदी नाम है, परंतु भूगोल जियोग्राफी का एकदम करेक्ट शब्द नहीं है। क्योंकि हम मानते हैं कि पृथ्वी हमारी गोल गोल जैसी दिखती है, पूर्ण रूप से गोल नहीं है, ठीक है, पूर्ण रूप से गोल नहीं, याद रखिएगा। पूर्ण रूप से गोल होती तो कैसी होती? पूर्ण रूप से गोल होती तो नंबर वन जैसी होती, नंबर टू जैसी ना होती। नंबर टू थोड़ा चपटा है ना इसे, जैसे आटे की लोई देखे हो, आटे की लोई जो होती है, आटे की लोई को नहीं इसे ऊपर चिपका देते हैं तो इधर उधर का शेप तो ठीक रहता है पर ऊपर से फ्लैट हो जाती है। जैसे संतरा देखो, संतरा देखो ऊपर से ना इसे फ्लैट रहता है और फिर ऐसे गोल रहेगा, फिर नीचे फ्लैट रहेगा, वह इसी टाइप की पृथ्वी भी हो गई हमारी, ठीक है। तो ये याद रख लीजिएगा। अब चलिए, अभी इसके आगे हम आपको और भी चीजें बताएंगे जो आपकी परीक्षा में पूछी जाती हैं। परंतु आपको पता है पूरे विश्व में कितने महाद्वीप हैं, कितने महासागर हैं? पूछा जा सकता है परीक्षा में कल को। चलिए अभी आपको बताएंगे, ठीक है, बड़े ध्यान से सुनिए। पूरे विश्व में कितने महाद्वीप, कितने महासागर? तो विश्व में महाद्वीप व महासागर, है ना, Continents and oceans in the world, ठीक है ना, continents and oceans in the world. कितने द्वीप हैं भैया, कितने महाद्वीप हैं? तो सबसे पहले यहां पर जो पॉइंट है वो महाद्वीप से संबंधित होगा। तो देखो दोस्तों, महाद्वीप जिसको हम कह रहे हैं कॉन्टिनेंट्स, ये कॉन्टिनेंट्स कितने हैं, और उसके बाद दूसरा है महासागर जिसे हम कह रहे हैं ओशियंस। ओशियंस का मतलब महासागर कितने हैं। अब आप देखिए बड़े ध्यान से इनको, जो कॉन्टिनेंट्स हैं वो हैं टोटल आठ। इस दुनिया में कुल आठ महाद्वीप हैं। पहले सात होते थे, आजकल आठ हो गए हैं बाबू, पहले सात। अब देखिए पहले नंबर पर हो गया एशिया, दूसरे नंबर पर हो गया यूरोप, है ना, तीसरे नंबर पर हो गया अफ्रीका, तीसरे नंबर पर अफ्रीका, चौथे नंबर पर हो गया उत्तरी अमेरिका, पांचवें नंबर पर हो गया दक्षिणी अमेरिका। तो चौथा और पांचवा जो है इसमें से देखिए एक तरफ है नॉर्थ अमेरिका और दूसरी तरफ हो जाएगा साउथ अमेरिका। तो नॉर्थ अमेरिका का मतलब उत्तरी अमेरिका, ये भी एक महाद्वीप है, और फिर दूसरी तरफ है दक्षिणी अमेरिका यानी कि साउथ अमेरिका। तो साउथ अमेरिका जो है इसको हम लोग कहते हैं दक्षिणी अमेरिका, और दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप दक्षिण की तरफ है इसलिए तो दक्षिणी अमेरिका है। फिर छठवां कौन सा है, सातवां कौन सा है और आठवां कौन सा है, तो ये ध्यान से पढ़िए। छठवां वाला जो महाद्वीप है हमारे पास उसको हम लोग कहते हैं अंटार्कटिक। अंटार्कटिक, तो ये अंटार्कटिक हो गया। सातवां वाला जो महाद्वीप है उसे हम लोग कहते हैं ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया एक द्वीप भी है, ऑस्ट्रेलिया एक देश भी है, ऑस्ट्रेलिया एक महाद्वीप भी है। तो यहां हो गया ऑस्ट्रेलिया। और उसके बाद फिर आठवां जो है उसे हम लोग कहते हैं जीलैंडिया, और ये आजकल नया खोजा गया महाद्वीप है बाबू, याद रखिएगा। कौन सा महाद्वीप है, इसे कहते हैं जीलैंडिया। तो आठ टोटल महाद्वीप हो गए। अच्छा, महासागर कितने हैं? महासागर तो पांच ही हैं। पहला है जिसको हम लोग कहते हैं प्रशांत महासागर, तो एक हो गया प्रशांत, दूसरा है जिसे हम लोग कहते हैं अटलांटिक, तो अटलांटिक महासागर, हिंदी में भी अटलांटिक, प्रशांत को पैसिफिक कहते हैं, अटलांटिक को अटलांटिक कहते हैं। तीसरा आ जाएगा इंडियन ओशियन, इसको दोस्तों कहते हैं हम लोग हिंद महासागर। फिर चौथा आ जाएगा जिसे हम लोग कहते हैं आर्कटिक ओशियन, तो याद रखिएगा आर्कटिक को तो आर्कटिक ही कहा जाता है। और फिर पांचवा आ जाता है हमारे सामने जिसे हम लोग कहते हैं सदन यानी कि दक्षिण महासागर। क्या कहते हैं? दक्षिण महासागर कहते हैं। जीवन का सबसे बड़ा दुख जो है आप लोगों को, उस दुख का हल निवारण करने आ गए हैं हम। कैसे? सबसे पहले आर्कटिक एक महासागर है जो उत्तरी ध्रुव की तरफ है। याद रखिए आर्कटिक कोई जमीन वाला हिस्सा नहीं, पानी वाला हिस्सा है, भले बर्फ जमी हुई है उस पर। आर्कटिक बाबू महासागर है, it's an ocean, it's not the continent. ये एक महासागर है, कोई महाद्वीप नहीं है। तो ये अगर ओशियन है तो याद रखिएगा आर्कटिक ओशियन है। और ये जो अंटार्कटिक है, अंटार्कटिक एक महाद्वीप है, कॉन्टिनेंट है। तो अंटार्कटिक महाद्वीप है, आर्कटिक महासागर है। Arctic is an ocean, Antarctica is a continent. ठीक है भैया, Arctic is an ocean, Antarctica is a continent. याद रख लेना आराम से, ध्यान से। बाकी ये जो लिखा लिखाया है आपको पी डी एफ दे देंगे, टेंशन ना लो, अपलोड हो जाएगी अभी थोड़ी देर से। तो विश्व में महाद्वीप और महासागर, कॉन्टिनेंट और ओशियन जो है वो कुल मिलाकर के आठ महाद्वीप हैं और पांच महासागर हैं। तो इस तरह से हम लोग लिख लेते हैं, ब्रैकेट में इधर लिख देते हैं आठ और इधर लिख देते हैं हम लोग पांच, तो टोटल ये हो गए। अब देखो दोस्तों, आज से बहुत सालों पहले क्या हुआ करता था, देखिए आज से बहुत सालों पहले पूरे के पूरे महाद्वीप सब इकट्ठा थे भैया, ये देखिए, और पूरा का पूरा ये जो महाद्वीप था सब इकट्ठा था, इसको पेंजिया कहा जाता था। याद रखिएगा, आज से लगभग पच्चीस करोड़ साल पहले ये पूरे महाद्वीप सब एक साथ थे और इसके चारों तरफ एक बहुत बड़ा सा महासागर था। ठीक है, तो जब पूरे महाद्वीप एक साथ थे तो इनको क्या कहते थे? याद रखिएगा, इनको कहते थे पेंजिया। ये पूरा महाद्वीप का टुकड़ा पेंजिया कहलाता था। हिंदी में इसे लिख दे रहा हूं मैं यहां पर, पेंजिया, पेंजिया कहते थे। अब ये पेंजिया के नीचे वाला हिस्सा जहां दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, भारत, अंटार्कटिक और ऑस्ट्रेलिया है, इसे क्या कहते थे? तो बाबू याद रखना, ये जो नीचे वाला हिस्सा है ना, इस नीचे वाले हिस्से को कहा जाता था गोंडवाना भूमि। इसे कहते थे गोंडवाना भूमि। आज से पच्चीस करोड़ साल पहले की बात कर रहा हूं मैं। तो ये हो गया दोस्तों गोंडवाना ये हो गया अपना गोंडवाना लैंड। और ये जो ऊपर का हिस्सा हुआ करता था जिसमें अमेरिका, नॉर्थ वाला और यूरेशिया है, इसे कहा जाता था दोस्तों लॉरेंशिया। इसे क्या कहते थे? इसको हिंदी में भी लॉरेंशिया ही कहेंगे, लॉरेंशिया। और ये जो लॉरेंशिया है, इसी लॉरेंशिया को अंगारा लैंड भी कहा जाता था। अंगारा लैंड, हिंदी में कहा जाए तो इसे अंगारा भूमि कहते थे बाबू। अब पेंजिया जो है, पेंजिया के दो टुकड़े हैं। पेंजिया के ऊपर वाले हिस्से को लॉरेंशिया कह रहे हैं, पेंजिया के नीचे वाले हिस्से को गोंडवाना कह रहे हैं। और पेंजिया के चारों तरफ एक महासागर है और चारों तरफ मौजूद महासागर को याद रखना, चारों तरफ मौजूद महासागर, उसे कहते थे पैंथालासा। ये प्रश्न पूछा हुआ है परीक्षा में कि आज से पच्चीस करोड़ साल पहले जो सब के सब महाद्वीप इकट्ठा थे, वो सब के सब महाद्वीप इकट्ठा होकर क्या कहलाते थे? तो पेंजिया। अभी पेंजिया का निचला हिस्सा जहां दक्षिणी America, Africa, Bharat, Antarctic, Australia है, तो वो क्या है? गोंडवाना भूमि। ऊपर वाला हिस्सा जहां पे यूरोप है, एशिया है और उत्तरी अमेरिका है, वो है लॉरेंशिया। उसी को कहते थे हम लोग अंगारा भूमि। अब मजेदार बात यह है कि चारों तरफ मौजूद जो महासागर है, है ना, ओशियन, उस ओशियन को कहा जाता था पैंथालासा। और ये मैं कब की बात कर रहा हूं? ये मैं बात कर रहा हूं आज से मात्र और मात्र पच्चीस करोड़ साल पहले की। इसको पैंथालासा कहते थे। फिर क्या हुआ? फिर जोर पड़ना शुरू हुआ। मतलब क्या है, समुंदर जो है ना, समुंदर ऐसे काटता है बार बार। अभी हम आपको दिखाते हैं कैसे, अब बड़े ध्यान से देखना, एकदम पूरा पूरा लॉजिक क्लियर हो जाएगा कि कैसे जबरदस्ती काट करके बना दिया जाता है एक नया महा। देखिए ध्यान से इसको, ये देखिए, ये देखो ऐसे खूब ये जो महासागर है, महासागर जोर डालते गए, सब कुछ टूटता गया। देखो सऊदी अरब टूट रहा है, और तो और ये देखो भारत टूट रहा है, ये भारत जाके टकराया कहाँ, बीच में तो पूरा का पूरा महासागर ही खत्म कर दिया भारत। ये देखिए ये भारत है, ये ये मेडागास्कर द्वीप है छोटा वाला, ये देखो भारत कहाँ जा रहा है, ये देखो ये जा रहा है ऊपर की तरफ। और ये बीस करोड़ साल तक ऐसा हुआ है, थोड़ा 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 खिसकाते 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 महासागर इसको बीस करोड़ साल में ले जाया और ले जाकर के टकरवा दिया है कहाँ, ऊपर की यूरेशियाई प्लेट में। अब आप खुद ही सोचो, अब मजेदार बात बताएं, ये है भारत, लिखा हुआ इंडिया, ये इंडिया इसे जाके टकराया है ऊपर यूरेशियाई प्लेट में। अब ये जो यूरेशिया है, जिसको लॉरेंशिया का हिस्सा माना जाता है, अंगारा भूमि का हिस्सा माना जाता है, यहां पर जब भारत टकराया तो कितने करोड़ साल लगे हैं, बीस से बाईस करोड़ साल, तब जाकर के ये यहां से खंडित होकर ऊपर टकरा पाया है। आज भी नीचे से लगातार ठेल रहा है पानी, आज भी नीचे से लगातार पानी ऊपर की तरफ ठेल रहा है, इसलिए हिमालय की ऊंचाई अभी भी दो सेंटीमीटर प्रतिवर्ष बढ़ती है।
है ना। हिमालय की ऊंचाई दो सेंटीमीटर प्रतिवर्ष काहे बढ़ती जा रही है? तो हिमालय की ऊंचाई इसीलिए बढ़ती जा रही है काहे कि महासागर बार बार भारत को नीचे से ठेलता है। अब जैसे अब इसी को देखो फिर से एक बार, तो समझ में आया। ये जो हम सिद्धांत आपको बता रहे हैं ना, इसी सिद्धांत को कहते हैं महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत। इसको कहते हैं कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी। ठीक है, तो याद रखिए ये महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत है, जहां जा करके और ये भारत टकरा गया है यूरेशियाई भूमि में। समझ रहे हो? एकदम सिंपल सी बात जो आपको बता रहे हैं, ध्यान से समझना। बार बार महासागर को कौन किया है, आगे की तरफ कौन ठेला है? तो आगे की तरफ महासागरों ने आगे की तरफ ठेला है भारत को, और आगे की तरफ ठेलते ठेलते भारत जाकर टकरा गया वहां पे। होना ही है, स्वाभाविक है, कोई किसी को भी ठेलेगा तो जाकर के आगे टकरा नहीं जाएगा। तो पेंजिया एक बहुत बड़ा सा महाद्वीप था आज से पच्चीस करोड़ साल पहले। इस बहुत बड़े से महाद्वीप में लगातार समुद्र के लगने वाले बल ने धीरे धीरे महाद्वीप के कई छोटे छोटे टुकड़े किए, और कई छोटे छोटे टुकड़ों में एक भारत भी था, जो भारत जा करके टकराया यूरेशियाई भूमि में, लॉरेंशिया के हिस्से में। और ये जो पूरा का पूरा बड़ा सा महासागर मौजूद है, ये महासागर को पैंथलासा कहा जाता था। और भारत एवं अंगारा भूमि के बीच में कौन सा महासागर विलुप्त हुआ? तो देखो बाबू, ये टेथस महासागर विलुप्त हो गया। अब आज का जो हिस्सा है, आज का हिस्सा नॉर्मल ऐसा है, ये देखिए, ठीक है। आज का जो हिस्सा है, आज के हिस्से में दिखता ही नहीं है हमको कहीं पर भी ये। तो देखो, ये जो हम आपको समझाने का कोशिश किए हैं ना, आज का हिस्सा कुछ इस तरह से आपको दिखता है। उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, यूरोप, अफ्रीका, और ये एशिया, और नीचे ऑस्ट्रेलिया, और नीचे अंटार्कटिका है, और फिर यहीं बगल में जीलैंडिया भी है, एक नए महाद्वीप की जो खोज कर ली गई है वो है। बताओ बाबू, यहां तक कुछ समझ में आ रहा है काहे ऐसा हुआ होगा? बगल लगातार महासागर ठेल रहा है, क्या करेंगे आप बताइए? लॉजिक कुछ समझ में आ रहा है आप लोगों को? अगर समझ में आ रहा है तो बहुत बढ़िया है। आइए हम इसको बारे में बताएंगे अभी आपको, ठीक है। बहुत सिंपल सा लॉजिक है, बहुत सिंपल सा लॉजिक। देखिएगा, ये जो लिखा लिखाया है ये सब पी डी एफ आपको दे देंगे, हम देंगे पर्सनली, आप टेंशन मत लीजिएगा। और हम जो आपको बताना चाह रहे हैं वो बड़े ध्यान से सुनिए कि <clears throat> यहाँ आज से आज से पच्चीस करोड़ वर्ष पूर्व, आज से पच्चीस करोड़ वर्ष पूर्व क्या था? एक बड़ा महाद्वीप था। और ये जो बड़ा महाद्वीप है, इस बड़े महाद्वीप का नाम हुआ करता था पेंजिया।
क्या कहते थे इसको? तो इसको कहते थे पैंजिया। और ये जो पैंजिया है <clears throat> ये पैंजिया दो हिस्सों में बटा हुआ था। कौन कौन से दो हिस्से थे? तो याद रखिएगा, एक तरफ है <clears throat> उत्तर का हिस्सा, उत्तर का मतलब नॉर्थ, और एक तरफ है दक्षिण का हिस्सा, दक्षिण का हिस्सा है साउथ। और ये जो उत्तर का हिस्सा था, उत्तर के हिस्से को क्या कहते थे? तो बाबू याद रखना, उत्तर के हिस्से को कहा जाता था लॉरेंशिया या अंगारा भूमि, अंगारा लैंड। और अंगारा लैंड लॉरेंशिया, इसमें कौन कौन सा हिस्सा था? तो ये भी याद रखना कि लॉरेंशिया या अंगारा भूमि, इसमें हुआ करते थे एक तो यूरोप, दूसरा एशिया और तीसरा यहां पर उत्तरी अमेरिका। क्या हुआ करता था? उत्तरी अमेरिका हुआ करता था। फिर है साउथ हिस्सा जो पेंजिया का था। तो जो साउथ हिस्सा है, साउथ हिस्सा को हम इस बगल में लिखते हैं ताकि आप लोगों को क्लियर हो जाए बढ़िया से। और इसका जो दक्षिण हिस्सा हुआ करता था, साउथ, दक्षिण यानी कि साउथ हिस्सा, साउथ हिस्सा को कहा जाता था गोंडवाना भूमि, गोंडवाना, गोंडवाना भूमि। और ये देख लीजिए गोंडवाना लैंड जो है, गोंडवाना लैंड में कौन कौन से हिस्से हैं? तो सबसे पहले साउथ में जो हिस्से हैं उनमें से नंबर वन पर आ गया हमारा अफ्रीका, है ना। तो एक तो हो गया अफ्रीका, दूसरा हो गया दक्षिणी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, तीसरा हो गया भारत, चौथा हो गया ऑस्ट्रेलिया और पांचवा हो गया अफ्रीका हो गया, दक्षिणी अमेरिका, भारत हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया और पांचवा हो गया अंटार्कटिक, अंटार्कटिक। ये सब के सब अलग अलग से हिस्से हैं जो इस पेंजिया के ही टुकड़े थे। तो भारत, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिक, इतनी सारी चीजें, ठीक है। तो दो हो गया ना। <clears throat> ये आपको बस ध्यान रखना है। और आगे चलते हैं, आगे चल करके और भी बहुत सारी चीजें आपको बताते हैं। कब से कब की बात कर रहे हैं हम? आज से लगभग पच्चीस करोड़ साल पहले की, यानी कि हम यहाँ पे क्या लिखे हैं, पच्चीस करोड़ ईयर्स अगो, आज से पच्चीस करोड़ वर्ष पूर्व क्या था, एक बड़ा महाद्वीप था। और बड़े महाद्वीप को क्या कहते थे बाबू? इसको कहते थे सुपर कॉन्टिनेंट। सुपर कॉन्टिनेंट कौन सा? तो ये है पेंजिया। पेंजिया के दो हिस्से, <laughs> यानी कि हमारा जो सुपर कॉन्टिनेंट है उसका एक हिस्सा ये वाला और उसका दूसरा हिस्सा ये वाला। चलो अब ये तो बात हो गई। पच्चीस करोड़ वर्ष पूर्व पेंजिया जिस, है ना, ये भी याद रखना, आ, सुपर ओशियन ना, एक बड़े महासागर, बड़े महासागर पैंथालासा, बड़े महासागर पैंथालासा से पेंजिया घिरा हुआ था, पेंजिया घिरा हुआ था। तो ये भी याद रखिएगा दोस्तों कि Pangaea was surrounded, Pangaea was surrounded by a big ocean, big नहीं, यहां पर सही शब्द होगा large, large ocean called Panthalassa. अरे अब तो और एक और पॉइंट, ये सब बात कहां लिखा हुआ है बाबू? तो याद रखिएगा ये सब बातें जो हैं ये किसने दी हैं? ये दी है महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत ने। और महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत को क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत, महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत, और महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत कहलाता है कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट। और महाद्वीपीय विस्थापन क्या है तो अभी समझाए ना, ये जो आप देख रहे हो ना, ये ये महाद्वीप का विस्थापन हो रहा है। <laughs> अब देखो खुद ही, ये ये देखो सऊदी अरब टूट रहा है, वो जाके एशिया में भिड़ रहा है, और ये तो भारत अलग भिड़ रहा है, ये देखो ऑस्ट्रेलिया अलग हो गया इधर, ये अंटार्कटिक अलग होता जा रहा है, साउथ अमेरिका अलग होता जा रहा है, यही ना महाद्वीप का विस्थापन हो रहा है, महाद्वीप अलग अलग हो रहे हैं, समझ ना रहे हो आप। तो ये जो महाद्वीप जो है, ये महाद्वीप जो अलग अलग हो रहे हैं, महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत ये कौन दिया था? तो याद रखिएगा इसको दिया था अल्फ्रेड वैगनर ने, अल्फ्रेड वैगनर। तो ये व्यक्ति का नाम पूछा जाता है कि किसने महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत दिया है, अल्फ्रेड वैगनर। भैया इसका नाम याद रखिए। चलिए अभी और आगे बताते हैं, ठीक है, और आगे बताते हैं आपको। हाँ, अब <clears throat> जैसे हमारे पास ये प्रश्न आता है तो सर अभी भी क्या स्ट्रक्चर बिगड़ सकता है महाद्वीपों का? अब इसे बिगड़ेगा तो नहीं, पर इसे होने को अलग हो सकता है। अब दूसरी बात ये, जैसे अब भारत है तो भारत को लगातार ठेलता जा रहा है, ठेलता जा रहा है। अब भारत को लगातार ठेल रहा है अगर महासागर, तो फिर हिमालय की ऊंचाई भी तो बढ़ेगी ना। अब जैसे भारत जाके टकराया है दूसरे, ऐसे जा करके दूसरे भूमि में, इसीलिए ना भारत के उत्तर पूर्व में हिमालय बना है। तो जैसे ठेलता जाएगा वैसे वैसे हिमालय की ऊंचाई बढ़ती जाएगी। दो दो क्या बताए थे आपको, आपको बताए थे कि दो सेंटीमीटर प्रतिवर्ष इतना बढ़ता है, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। ऐसे ही महासागरों की बात है ये। चलो फिर आगे चलते हैं। <clears throat> एक और चर्चा जो है, एक और चर्चा इसी से संबंधित होगी, आगे चल करके बताते रहेंगे आपको। फिलहाल जो आपको बताए ये पॉइंट याद रखिएगा, ये सब आपको स्टेटस में हम अपलोड करके दे देंगे, आपके पीडीएफ वीडीएफ में ये सब कुछ रहेगा। अब बाबू ये सब जानने के बाद, इतने सारे महाद्वीपों को जानने के बाद, अब थोड़ा सा कहानी पर आते हैं जो कि भारत के बारे में है। और भारत के बारे में कहानी बड़ी महत्वपूर्ण है। भारत किसका हिस्सा है? तो भारत है एशिया का हिस्सा, ठीक है। ये जो आप देख पा रहे हैं ये भारत है हमारा, हमारा प्यारा भारत। हालांकि मैप ठीक ठाक नहीं बना है, पर उसके बावजूद आप लोग ये पता तो लगा ही सकते हो कि हमारे प्यारे भारत की बात हो रही है। हमने थोड़ा पाकिस्तान का हिस्सा कब्जा मार लिया है और थोड़ा सा हिस्सा इधर ऐसे बड़ा सा होगा भारत का। अब देखो कुल मिला के मुद्दा यह है कि ये जो भारत का हिस्सा है आता तो एशिया में है। अगर आप महाद्वीप में एशिया देख रहे हैं तो एशिया में आपको ये भी देखना पड़ेगा कि यार ये जो हमारी भूमध्य रेखा है, भूमध्य रेखा लगभग यहां से गुजरती है, तो भूमध्य रेखा से थोड़ा सा दूर भी है हमारा जो कन्याकुमारी है, वो लगभग मान लीजिए कि आठ सौ सवा आठ सौ किलोमीटर की दूरी पर है, आठ सौ से नौ सौ किलोमीटर मान सकते हैं। तो भूमध्य रेखा से हम कितनी दूर हैं? हम हैं आठ सौ से नौ सौ किलोमीटर दूर।
है ना, एकदम एग्जैक्ट नहीं पर हो गया आठ सौ से नौ सौ किलोमीटर के आसपास दूर है हम। हमारा चेन्नई, फिर ऐसे तो अब आठ सौ से नौ सौ किलोमीटर, आप फिर और आगे चले जाओ, यहाँ कन्याकुमारी से आप श्रीनगर पहुंच जाओगे, तो श्रीनगर जो है वो तो फिर आप मान के चलिए कि आप इसमें चार हजार किलोमीटर और जोड़ दीजिए <laughs> है ना। नेशनल हाईवे नंबर चवालीस पकड़िए कन्याकुमारी से, और कन्याकुमारी से नेशनल हाईवे चवालीस पकड़ के सीधे श्रीनगर पहुंच जाइए, तो इस पे फिर चार हजार किलोमीटर और जोड़ना पड़ेगा आपको। तो ये चार हजार जो और जोड़ेंगे ना, चार हजार नहीं पर तीन हजार सात सौ पैंतालीस, तो हम रफली चार हजार कह रहे हैं। तो आपको टोटल जो जम्मू कश्मीर के श्रीनगर की दूरी मिलेगी भूमध्य रेखा से, वो मिलेगी उनचास सौ किलोमीटर के आसपास। ठीक, तो ऐसे कुल मिला के हिसाब किताब है इसका, छियालीस सौ से उनचास सौ किलोमीटर के आसपास मिलेगी। खैर, हम जब अपने भारत की जियोग्राफी की चर्चा करते हैं ना, तो भारत के भूगोल को थोड़ा सा हम समझेंगे आज, और भारत के भूगोल में भारत की फिजियोग्राफी के बारे में चर्चा करेंगे। तो देखो दोस्तों, आपके सामने यहां पर एक शब्द लिख रहे हैं, जनरल क्लासिफिकेशन। शब्द देखिएगा ध्यान से, जनरल क्लासिफिकेशन। जनरल क्लासिफिकेशन को हम आमतौर पर कहते हैं सामान्य वर्गीकरण। और क्या है सामान्य वर्गीकरण भैया? सामान्य वर्गीकरण ये कहता है कि कहां पर होंगे पठार, कहां पर होंगे पहाड़, कहां पे होंगी नदियां। कैसे पता कीजिएगा? तो पता करेंगे ऐसे कि अगर हम महासागर के समुद्र तल को देखें, मान लीजिए यहां पर हम कहते हैं कि यहां से महासागर है। अब महासागर के बाद जो जमीन का हिस्सा है, वो जमीन का हिस्सा तो महासागर से ऊपर होगा, इसीलिए ना जमीन है। अगर वो सेम होता तो फिर काहे के लिए वो जमीन होता, डूबा ही हुआ होता। तो ये ऐसे जमीन है, जमीन मान लीजिए ऐसे ऊपर है, फिर उसके बाद जमीन और ऊपर भी हो सकती है, है ना, ऐसे ऊंचाई वाले जगहें भी हो सकती है, थोड़ा बहुत पहाड़ियां हो सकती है, बाकी ऊपर भी प्लेन एरिया हो सकता है। और तो और यहां से आगे चलने के बाद बहुत ऊंचे ऊंचे पहाड़ भी हो सकते हैं, ऐसे ऐसे बहुत ऊंचे पहाड़। तो ये जो हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, इसका लॉजिक क्या है, ऐसा लॉजिक हम बताते हैं। ये जो समुद्र का स्तर है ना, इस समुद्र के स्तर को कहते हैं हम लोग मीन सी लेवल। ठीक है, इस समुद्र का जो स्तर है, समुद्र स्तर को क्या कहते हैं, इसे कहते हैं समुद्र तल। और ये जो समुद्र तल है इसे मीन सी लेवल कहा जाता है। आप लोगों ने देखा होगा रेलवे स्टेशन पे बाबू लिखा रहता है समुद्र तल से ऊंचाई। जब रेलवे स्टेशन में हम घुसते हैं तो रेलवे स्टेशन में तीन भाषाओं में पहले रेलवे स्टेशन का नाम लिखा हुआ होता है ना, एक अंग्रेजी में, एक हिंदी में, एक संस्कृत में या उर्दू में या पंजाबी में, मतलब वही जहां की जो भी भाषा होगी। तो एक अंग्रेजी में है, एक हिंदी में है, और फिर एक संस्कृत या किसी भी स्थानीय भाषा में है, पंजाबी में है, गुजराती में है, उड़िया में है। फिर नीचे लिखा रहता है समुद्र तल से ऊंचाई। पढ़े हैं कि नहीं? ध्यान दिए होंगे आप हमेशा। रेलवे स्टेशन घुसते समय प्लेटफॉर्म में इसे बड़ा सा पीला बोर्ड लगा रहा है, पीले बोर्ड में रेल से जब आप घुसते हो प्लेटफॉर्म पे तो वो काले कलर से लिखा रहता है। बताइए, है ना, काले कलर से, ब्लैक कलर से लिखा रहेगा, इसे नीचे लिखा रहता है समुद्र तल से ऊंचाई, याद आया? वो यही वाला समुद्र तल से ऊंचाई, वो समुद्र के वो नीचे तली से ऊंचाई नहीं ढूंढ रहा है, समुद्र के लेवल से ऊंचाई। इसी को एम एस एल कहते हैं। एम एस एल का मतलब होता है मीन सी लेवल। कहां से मापा जाता है भारत में? अब बताओ कहां से मापा जाएगा भारत में मीन सी लेवल कहां से मापा जाता है? तो दोस्तों याद रखिएगा मुंबई से मापा जाता है। तो समुंदर का जो स्तर है, समुंदर के स्तर से ऊंचा है तभी तो हम थल में हैं। समुंदर के लेवल में होता बाबू तो डूब ना गए होते हम लोग, समझ रहे हो? अगर समुंदर से गहरा होता तो समुंदर से गहरे में तो हम डूब गए होते, समुंदर से ऊपर है इसीलिए तो हम थल पे हैं। अच्छा अब देखो ध्यान से, एकदम बढ़िया ध्यान से समझो बाबू, लगभग सौ मीटर तक की ऊंचाई वाला एरिया क्या कहलाता है? तो लगभग, यहां ध्यान दो, लगभग सौ मीटर की ऊंचाई तक, लगभग सौ मीटर की ऊंचाई तक इसे कहते हैं मैदानी क्षेत्र। मैदान को कहते हैं दोस्तों प्लेन एरिया। क्या कहते हैं? प्लेन। फिर दूसरा, सौ से एक हजार मीटर की ऊंचाई तक, सौ से एक हजार मीटर की ऊंचाई तक, और ये सौ से एक हजार मीटर तक की ऊंचाई जो होती है इसे हम लोग कहते हैं पठार। और ये जो पठार है बाबू इसे कहा जाता है प्लेटो। अच्छा, एक हजार मीटर से ज्यादा ऊपर हो जाए तो, तो एक हजार मीटर से ज्यादा, और एक हजार मीटर से अगर ज्यादा हो गया तो फिर हम इसे क्या कहेंगे? तो इसे कहेंगे पर्वत, माउंटेन, इसे कहेंगे पर्वत। लेकिन एक बात बताएं आपको, अब आप हमसे लड़ने मत लग जाइएगा कि सर एक हजार मीटर से ज्यादा हो गया तो पर्वत हो गया, तो कई कई तो पठार भी ऐसे हैं जो पठार एक हजार मीटर से ज्यादा ऊंचे हैं। तो बाबू यहां पे क्या लिखे हैं? सामान्य वर्गीकरण। क्या लिखे हैं? General classification. हम लगभग ऐसा मान करके चलते हैं, ऐसे नहीं तो विंध्याचल पर्वत तो जो है हमारा एक हजार मीटर से ऊपर है ही नहीं है। विंध्याचल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है सात सौ बावन मीटर की है। अब साढ़े सात सौ मीटर ऊंची चोटी कलुमार चोटी जो है दमोह जिला में मध्य प्रदेश में, वो चोटी विंध्य की सबसे ऊंची चोटी है। अब बताइए, अब आप कहेंगे कि अरे सर तब तो वो पहाड़ होइबे ना किया, वो तो पठार हो गया। तो बाबू उसको कई बार केंद्रीय उच्च भूमि पठार कहा जाता है, सेंट्रल हाईलैंड्स प्लेटो भी कहा जाता है, और कई बार उसको विंध्याचल पर्वत भी कहते हैं। बताएंगे आपको उसके बारे में भी, ठीक है, समझ रहे हो ना? तो ध्यान से आपको यह समझना है कि ये जो मैंने कहा है यह मात्र एक सामान्य वर्गीकरण है। क्या है ये? मात्र एक सामान्य वर्गीकरण है।
अब जैसे भारत में कौन सा मैदानी क्षेत्र है, कौन सा पठारी क्षेत्र है और कौन सा पर्वतीय क्षेत्र है, अब बताइए जल्दी से। सभी लोगों को यह पता चल गया ना कि बाबू जो समुद्र तल होता है वो समुद्र का लेवल होता है। जैसे मुंबई में इसे सामने खड़े हो जाइएगा ना, तो मुंबई के सामने खड़े होकर के जो आपको पानी का लेवल दिख रहा है उसी पानी के लेवल से ऊंचाई की बात कर रहे हैं। वो मुंबई के सामने जो इंडिया गेट के सामने, सॉरी गेटवे ऑफ इंडिया के सामने, इंडिया गेट तो दिल्ली में है माफ कीजिएगा, वो जो गेटवे ऑफ इंडिया के सामने आप समुद्र का लेवल देख रहे हो ना, उसी लेवल से आठ हजार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छह मीटर ऊंचा है आपका माउंट एवरेस्ट। याद रखिएगा, उसी उसी लेवल से है ना आठ हजार आठ सौ अड़तालीस दशमलव आठ छह मीटर ऊंचा माउंट एवरेस्ट है। ये पॉइंट याद रखिएगा, ध्यान से एकदम समझना है आपको, ठीक। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, अब बड़े ध्यान से इसको याद रखिएगा। तो मुंबई से हम जो मापते हैं, ये मुंबई से मापने में जो ऊंचाई है वो ऊंचाई धीरे धीरे करके बढ़ती जाती है। अब अगर ऊंचाई सौ मीटर तक रहे तो सौ मीटर तक ऊंचाई को हम लोग कहते हैं मैदान। पठारों की ऊंचाई सौ से एक हजार मीटर तक होती है और फिर पर्वतों की ऊंचाई एक हजार मीटर से ऊपर होती है। ऐसा हो गया ये। अब इसके अलावा इसके अलावा तो भाई अनुमान के अनुसार पृथ्वी लगभग चार सौ साठ मिलियन वर्ष पुरानी है। यार ये चार सौ साठ मिलियन वर्ष ना होगा, और ज्यादा होगा, चार हजार छह सौ मिलियन वर्ष होगा। या एक और जीरो लगाओ, चार हजार छह सौ मिलियन मतलब चार सौ साठ करोड़ करोड़ वर्ष पुरानी। खैर <clears throat> हम्म महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत अल्फ्रेड वेगनर ने दिया है। भारत किस तरह से बना ये सब हम लिख दिए हैं, तो जो आपको ऐसे लिख लिख के पढ़ाए हैं उसका थ्योरी भी लिखे हैं यहाँ पे, तो थ्योरी जो है वो थ्योरी आप लोग पढ़ लीजिएगा, ठीक। यहाँ देखिए सात महाद्वीप लिखा हुआ है, आठवें का नाम लिख लीजिएगा। ये पहले डूब गया रहा, फिर उसके बाद फिर घूम के आ गया। ये कुछ नहीं, ये <clears throat> पिछले साल खोजा गया है, दो हज़ार तेईस में इसकी अस्तित्व की बात आई है, बाकी तो ये पहले से गायब था। तो जीलैंडिया कहते हैं इसको, और ये भी याद रखिएगा, न्यूजीलैंडिया ना कह दीजिएगा, जीलैंडिया, सिर्फ जीलैंडिया। चलो भाई, आ, <clears throat> आनंद रवि कह रहे हैं ना सर सतपुड़ा की पहाड़ी सात सौ मीटर ना है। सतपुड़ा की पहाड़ी नहीं, विंध्याचल की पहाड़ी बोल रहा हूं बाबू, ठीक है। हम्म सोनू का बढ़िया क्वेश्चन है, कह रहे हैं छियालीस सौ मिलियन वर्ष कैसे पता चला। देखिए बिग बैंग थ्योरी का हिसाब किताब है एक। बिग बैंग थ्योरी में हमारे एक बहुत बड़े साइंटिस्ट हुआ करते थे जॉर्ज लेमेंट्रे, मतलब जियोग्राफी के बहुत एक्सपर्ट थे। उन्होंने, जॉर्ज लेमेंट्रे ने ये खोज के निकाला है कि छियालीस सौ मिलियन यानी कि लगभग चार सौ साठ करोड़ वर्ष पूर्व हमारी पृथ्वी अस्तित्व में आई थी। उन्होंने पूरे सौरमंडल की बात की थी, ठीक है।
हाँ, सुमन कुमारी कह रही है ये क्लास यूपी पुलिस की है। यूपी पुलिस की नहीं बाबू, ये नवदीप सर की है। अच्छा अच्छा, यूपी पुलिस एग्जाम पूछ रहे हो। देखो ऐसा है कि आपको जिस भी एग्जाम की तैयारी करनी है आपको जियोग्राफी यही पूछी जाएगी। आप लिखवा के ले लीजिए, किसी गजेटेड ऑफिसर से अटेस्ट करा लीजिएगा, चाहे उत्तर प्रदेश पुलिस हो, चाहे बिहार एस एस सी हो, चाहे एस एस सी जी डी हो, चाहे एस एस सी एम टी एस हो, स्टेनोग्राफर हो, सी जी एल हो, सी एच एस एल हो, आई बी हो, जितना परीक्षा होता है ना बाबू सबका जियोग्राफी सेम होता है, किसी का जियोग्राफी अलग नहीं होता। हाँ ये बात अलग है कि जो राज्य का जीके होगा वो राज्य का जीके अलग फैकल्टी आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। जियोग्राफी सबका सेम होता है। अब एक बात बताइए, का पेंजिया से जो पैंथलासा अलग हुआ है और पेंजिया से जो गोंडवाना अलग हुआ है, <laughs> पेंजिया से मतलब लॉरेशिया गोंडवाना, तो क्या यूपी पुलिस के लिए बिहार पुलिस के लिए अलग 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 हो जाएगा? सेम है ना रहेगा? जियोग्राफी सेम होता है बाबू, ठीक है। सेम जियोग्राफी पढ़नी है आपको, हर एग्जाम के लिए सेम पढ़नी है। हाँ जी, ये हाँ ये क्लास रोज और रोज दोस्तों आपको मिलती है और ये आ, आपको मिलेगी रोज शाम को आ, साढ़े रोज शाम को पांच से छह। अगर आप जियोग्राफी किसी भी परीक्षा के लिए पढ़ना चाहते हैं तो आप नवदीप सर का नाम याद रखिए, जियोग्राफी, और रोज शाम पांच से छह। और इसके साथ साथ अगर आप हमारे पेड बैचेस से जुड़ोगे तो आपको यही वाली जियोग्राफी पढ़ने को मिलेगी। और हाँ बाबू, अभी इसके आगे ना भारत की जियोग्राफी पढ़ना शुरू करेंगे। अभी तो ये सात महाद्वीप आए हैं, सात महाद्वीप के बाद भारत में हिमालय पढ़ेंगे, विंध्याचल पढ़ेंगे, अरावली पढ़ेंगे, सतपुड़ा पढ़ेंगे, पठार पढ़ेंगे, मैदान पढ़ेंगे, नदी पढ़ेंगे, मानसून पढ़ेंगे, सब कुछ पढ़ेंगे। अभी अभी तो हम लगभग पच्चीस क्लास जियोग्राफी पढ़ेंगे। हाँ करण कुमार जी, जीलैंडिया जो है वो दक्षिणी गोलार्ध के हिस्से में दक्षिण की तरफ है, ठीक है। आगे चल करके, अरे धन्यवाद, नंबर नहीं दे सकते बाबू। प्रैक्टिस के लिए आपको बुक वुक सजेस्ट करने की जरूरत नहीं है, हम आपको कल पीडीएफ देंगे, यहीं पर कमेंट सेक्शन में पिन कर देंगे, आप डाउनलोड कर लेना बाबू। पंद्रह सौ क्वेश्चन की पीडीएफ, जो अंग्रेजी में करना चाहते हैं अंग्रेजी वाला पीडीएफ डाउनलोड करें, जो हिंदी में करना चाहते हैं हिंदी वाला पीडीएफ डाउनलोड करें। आज हम लेके नहीं आए पीडीएफ, नहीं हम आपको आज ही दे देते, कल दे देंगे पक्का, ठीक है। राज कुशवाहा डूब गया था दो हज़ार तेईस में, फिर से अस्तित्व में आया है। हम्म कहाँ से बैल वैल चले आते हैं क्लास में। कह रहा आप तैयारी करते थे तो आपकी गर्लफ्रेंड कितनी थी? <laughs> बाबू मेहनत कर लो ध्यान से, हम जो तुमको बाबू बोल रहे हैं वो छोटा बच्चा को बाबू बोला जाता है अपने यहाँ, है ना। वो बाबू सोना मोना वाला बाबू नहीं हो तुम, पढ़ाई कर लो और नहीं तो जीवन में बता रहे हैं फिर वही है। लड़कियों के लिए तो फिर भी सावन सोमवार का व्रत होता है, वट सावित्री का व्रत होता है, दुनियादारी के सावन सोमवार के अलावा तीज के व्रत होते हैं, करवा चौथ के व्रत होते हैं, उनको मनचाहा पति मिल जाएगा, तुमको ना मिलेगी मनचाही पत्नी। तुम्हारे लिए यू पी एस सी है, एस एस सी है, पी एस सी है, यही तीन चीजें हैं। बहुत हुआ तो रेलवे, सरकारी नौकरी नहीं तो मनपसंद लड़की सदियों ना होगी, समझ लो। हाँ हाँ अनीशा, देखो बाबू किसी भी परीक्षा की तैयारी आप कर रहे हो बढ़िया तरीके से यहाँ कर लोगे, ठीक है। हाँ देखो मॉक टेस्ट दे देंगे, कल हम आपको पीडीएफ शेयर करेंगे, उसमें आंसर भी लगा हुआ होगा, पर आप लोग जो है क्वेश्चन करते रहिएगा। पर हाँ आप लोग क्वेश्चन करिए, परंतु जियोग्राफी की क्लास का पहले इंतजार करिए, जब जियोग्राफी आपको पढ़ा चुकेंगे तब आपका क्वेश्चन जो है वो पूरा सॉल्व हो पाएगा उस पीडीएफ से। तो जितना सॉल्व होता चले उतना सॉल्व करते चलिएगा। जीलैंडिया की खोज दो हज़ार तेईस में हुई थी रितु, पहले भी था लेकिन डूबा हुआ था पहले। हाँ टेथस सी कैसे बना, नहीं टेथस सी कैसे खत्म हुआ एस एस हलोरी, तो वह है महाद्वीपीय विस्थापन की वजह से खत्म हुआ, ठीक है। हाँ लवकुश जी क्वेश्चन यहीं पर पूछो, आंसर कर तो रहे हैं बाबू। अरे देखो हम ना शुरू शुरू में क्या है चैट बंद कर देते हैं, काहे कि चैट इसलिए बंद करते हैं कि बहुत सारा क्वेश्चन बहुत अनसन चीज पूछता है। अभी देखो ये पूछ रहा हमसे हमारी गर्लफ्रेंड कितनी थी, शादीशुदा आदमी अड़तीस वर्ष का हो गया हूं मैं। जब हमारे जमाने में गर्लफ्रेंड वर्लफ्रेंड नहीं बना करती थी बाबू, हम तुम्हारे जमाने वाले मोबाइल फोन के आदमी नहीं है, ये सब दाढ़ी वाढ़ी काली करा के आए हैं, समझ रहे हो। <laughs> थोड़ा जो है फोकस करो, फोकस अच्छी चीजों पर करो। उन्नीस सौ छियासी जन्म है हमारा। चलो आगे चलते हैं, आगे देखो। चलो बिल्कुल बिल्कुल आप लोगों को रोज शाम को पाँच से छह यह क्लास मिलेगी, बहुत बढ़िया से आपको जानने को मिलेगा। संजू जी बिल्कुल जियोग्राफी बिल्कुल है, पर्याप्त है, कोई भी परीक्षा की तैयारी आप कर रहे हो हर परीक्षा के लिए पर्याप्त जियोग्राफी आपको पढ़ा देंगे। नोट्स जैसे भी बनाना हो बनाओ बाबू, आप लोगों ने बारहवीं पास की है, बारहवीं पास होने तक नोट्स आपने बनाए हैं और नोट्स आपने बनाए हैं तो मेहनत कीजिए जबरदस्त तरीके से, ठीक है। हम्म आर आर बी का नोटिफिकेशन हम नहीं जानते कब आएगा, काहे कि <clears throat> हमको कोई आइडिया नहीं है अभी आर पी एफ के नोटिफिकेशन का भी। बीच में आया था एक नोटिफिकेशन, वो गड़बड़ा गया है ना। बाकी आर पी एफ में आपका gk gs में जियोग्राफी आएगा, तीन चार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा हर परीक्षा में, तीन चार क्वेश्चन, ठीक है। बीस फरवरी तक कंप्लीट हो जाएगा विजय भैया, पक्का। ओमकार जी जल्दी ही। चलो तो चलो बाबू आज के क्लास को यहीं पर करते हैं समाप्त। बाकी आप लोग दोस्तों कम्युनिटी में जाकर के G S by Navdeep sir एक ग्रुप है, वहां पर भी अपने कमेंट लिख सकते हो और आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो। अरे यार ये आर पी एफ वाले पगलाए हुए हैं क्या हमारे बच्चे? अरे बाबू कह रहे हैं कोई भी परीक्षा हो, इवन तुम शादी भी करने जाओगे तो भी तुमसे लड़की जियोग्राफी पूछेगी। अरे नवदीप सर से पढ़े थे पेंजिया पैंथलासा कि नहीं? आपको कहना पड़ेगा हाँ पढ़े थे, तभी शादी वादी हो पाएगा। तो अभी देखो आर पी एफ और ये सब तो छोटा जीवन का एग्जाम है, काज ब्याह तक पूछा जाता है जियोग्राफी। <laughs> ठीक है, तो भैया R P F, railway, I B, S S C, D S C, P S C, हर जगह यही जियोग्राफी पूछा जाएगा जो पढ़ा रहे हैं भाई।
चलो चलो बाय बाय, टेक केयर बाबू। और देखो सेशन के बाद रेटिंग देने का ऑप्शन आएगा, बढ़िया फाइव स्टार चाप के दीजिएगा नवदीप सर को, ठीक है, धन्यवाद। चलिए।